Hello everyone, welcome to my channel MCB MCB. आज हम एक बहुत ही इजी मेथड के साथ ब्यूटीफुल ब्राइडल का साड़ी कुचू डिज़ाइन बनाएंगे। फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए नीडल मैंने लिया है 9 नंबर 0.85 mm का है। स्क्वायर beads लिए हैं और ये मैंने स्मॉल साइज़ के गोल्डन beads लिए हैं। इससे भी थोड़े से बिग साइज़ के ये मैंने beads लिए हुए हैं। एक और टाइप के गोल्डन beads लिए हैं और यहाँ पे एक और टाइप के मैंने एंटिक beads लिए हुए हैं मीडियम साइज़। और ये मैंने 6 टाइम्स ऑफ सिल्क thread बना लिया है। इसे मैंने मशीन से बनाया हुआ है, उसका भी वीडियो मेरे चैनल पे अवेलेबल है। उसका लिंक मैंने ऊपर आई बटन में दे दिया है, आपको वहाँ से वो वीडियो इजीली मिल जाएगा। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन बनाने में जितना इजी है उतना ही ये डिज़ाइन ब्यूटीफुल एंड ग्रैंड भी है। I hope आपको ये डिज़ाइन ज़रूर पसंद आएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं।
फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें फिंगर में धागा फोल्ड कर लेना है और यहाँ पे एक नॉट डाल लेना है। उसके बाद नीडल में दो राउंड्स लेने के बाद नीडल में धागा फोल्ड करके इस धागे को बाहर लाएंगे, ये एक स्लिप not बन जाएगा। और अब नेक्स्ट हमें ये बीड लेना है। स्क्वायर बीड का ये जो होल है यहाँ से हम वर्क स्टार्ट करेंगे। नीडल को स्क्वायर बीड में से पास करके धागा फोल्ड करके बाहर लाना है। दोबारा से धागा फोल्ड करके इन दोनों लूप्स में से बाहर आएंगे और एक सिंगल क्रोशेट वर्क करना है। इस तरीके से ये thread अटैच हो जाएगा। और अब नेक्स्ट हमें यहाँ पे डबल क्रोशेट बनाना है। फ्रेंड्स, इस स्क्वायर बीड पे हमें डबल क्रोशेट वर्क करना है। ये देख सकते हैं, नीडल में धागा फोल्ड किया, दो लूप्स को एक किया, फिर से नीडल में धागा फोल्ड किया, दो लूप्स को एक किया, ये डबल क्रोशेट बन जाएगा। इसी तरीके से हमें जहाँ से हमने स्टार्ट किया हुआ है इस होल से, यहाँ पे देख सकते हैं, इस होल से हमने जो स्टार्ट किया यहाँ से लेके इस होल तक हमें डबल क्रोशेट वर्क करना है। कंटिन्यूसली डबल क्रोशेट बनाएंगे। ये देख सकते हैं मैंने कंप्लीट डबल क्रोशेट बना लिए हैं। फ्रेंड्स, हमें यहाँ पे काउंट करने की ज़रूरत नहीं है। जो दो होल्स हैं स्टार्ट से लेके एंड तक हमें डबल क्रोशेट बनाने हैं। इस तरीके से डबल क्रोशेट हमें वर्क करना है। और अब नेक्स्ट हमें डबल क्रोशेट वर्क कंटिन्यू कंप्लीट होने के बाद थोड़ा सा धागा बाहर खींचते हुए एक्सेस thread को हम कट कर लेंगे। इस तरीके से स्लोली इन सभी thread को कट कर लेना है। उसके बाद नीडल की मदद से इन सभी thread को हम बाहर लाएंगे। ये एक टाइट लूप बन जाएगा, एक नॉट बन गया है, ये देख सकते हैं इस तरीके से। और अब इस बीड को फोल्ड करके, सॉरी टर्न करके ये जो थ्रेड्स है इसमें से नीडल को पास करके इस धागे को हम बाहर लाएंगे। इस तरीके से बाहर लाना है। और अब हमें एक और बार ये जो थ्रेड्स हैं यहाँ पे इन थ्रेड्स में से नीडल को पास करके इन्हें हम बाहर लाएंगे। ये इस तरीके से कंप्लीट अटैच हो जाएगा। और अब नेक्स्ट हमें ये जो एक्सेस thread है इन सभी thread को नीट करते हुए थोड़ा सा थ्रेड्स एक्स्ट्रा छोड़ते हुए इन्हें हमें कट कर लेना है। सिर्फ थोड़े से ही थ्रेड्स हमें एक्स्ट्रा छोड़ना है।
और अब नेक्स्ट हमें ये जो एक्स्ट्रा छोड़ा हुआ thread है इसमें से थोड़ा इसके ऊपर थोड़ा सा फैब्रिक ग्लू लगा के इन्हें हम स्टिक कर लेंगे। ये देख सकते हैं ये स्टिक हो गए हैं। ये जो स्टार्टिंग वाला thread है इन्हें भी थोड़ा सा पहले कट कर लेना है और इन थ्रेड्स पे भी थोड़ा सा फैब्रिक ग्लू लगा के इन्हें भी हम स्टिक कर लेंगे। इस तरीके से दोनों साइड दोनों एजेस के थ्रेड्स को हमें स्टिक कर लेना है और अब इसे थोड़ी देर ड्राई होने के लिए छोड़ देना है। नेक्स्ट हमें सिंगल लाइन cotton thread लेना है और यहाँ पे एक नॉट डाल लेना है। जो हमने सिल्क लिया हुआ है उसी कलर का हमने cotton thread लेना है और सिल्क thread के इस साइड से इस नीडल को हम पहले पास कर लेंगे। उसके बाद ये जो नॉट है cotton thread का, इस नॉट में से भी नीडल को पास करके इसे अच्छे से अटैच कर देना है। ये देख सकते हैं ये अटैच हो गया है। एक और बार इन सिल्क thread में से नीडल को पास कर लेंगे, एक नॉट बनाएंगे। ये देख सकते हैं अब ये अटैच हो गया है। नेक्स्ट हमें नीडल में एक मीडियम साइज़ का गोल्डन बीड, उसके बाद एक स्मॉल साइज़ का गोल्डन बीड और अब फिर से एक मीडियम साइज़ का गोल्डन बीड। सिर्फ स्टार्टिंग में हमें इस तरीके से तीन beads ऐड करने हैं। और अब इन तीनों beads को हमें ये जो हमने पहले डबल क्रोशेट में धागा अटैच किया हुआ है उसके नेक्स्ट वाला ये जो डबल क्रोशेट इसे छोड़ के नेक्स्ट वाले डबल क्रोशेट में थर्ड वाले डबल क्रोशेट में से नीडल को पास कर लेना है। और अब इन तीनों beads को इस तरीके से ट्रायंगल शेप में लाएंगे। ये देख सकते हैं, थोड़ा सा नज़दीक से दिखाने की कोशिश करती हूँ। ये देख सकते हैं तीनों beads हमें इस तरीके से ट्रायंगल शेप में लाने के बाद ये जो थर्ड वाला बीड है इस बीड में से दोबारा से नीडल को पास कर लेना है। और अब नेक्स्ट हमें पहले एक स्मॉल साइज़ का गोल्डन बीड, मीडियम साइज़ का गोल्डन बीड, इस तरीके से दो beads इंसर्ट कर लेने हैं। एवरी टाइम नेक्स्ट हमें दो ही beads इंसर्ट करते हुए वर्क करना है। इन दोनों beads को इसी तरीके से ट्रायंगल शेप में लाते हुए जहाँ पे ये मीडियम साइज़ का बीड आया है वहाँ से इस नीडल को पास कर लेना है और दोबारा से इस बीड में से इस नीडल को पास कर लेना है और इन्हें टाइटली स्टिच कर देना है। और अब नेक्स्ट हमें फिर से एक स्मॉल साइज़ का गोल्डन बीड, मीडियम साइज़ का गोल्डन बीड, दो beads इंसर्ट कर लेने हैं। इन दोनों beads को ट्रायंगल शेप में इस तरीके से फोल्ड करते हुए एक डबल क्रोशेट छोड़ के नेक्स्ट वाले डबल क्रोशेट में से नीडल को पास करके ये जो मीडियम साइज़ का बीड है दोबारा से इस मीडियम बीड में से भी नीडल को पास कर लेना है। ये अच्छे से अटैच हो जाएंगे। फ्रेंड्स, इन beads के बीच में बिल्कुल भी गैप नहीं छोड़ना है और इन beads को बिल्कुल भी लूज़ नहीं स्टिच करना है, अच्छे से टाइटली स्टिच करना है। और अब नेक्स्ट हमें दो beads इंसर्ट कर लिया है। इन दोनों beads को इस तरीके से ट्रायंगल शेप में लाते हुए यहाँ पे हमें स्टिच कर लेना है। ये जो बिग साइज़ का बीड है इसमें से भी नीडल को पास करके एक और बार स्टिच कर लेना है। फ्रेंड्स, इसी तरीके से हमें ये जो हमने डबल क्रोशेट बनाए हुए हैं इस पूरे डबल क्रोशेट के ऊपर इस तरीके से बीड स्टिच कर लेने हैं।
ये देख सकते हैं हमने कंप्लीट beads को स्टिच कर लिया है। लास्ट में हमें दो बीड्स स्टिच ऐड करके इन दोनों beads को ट्रायंगल शेप में लाके स्टिच किया हुआ है और लास्ट में ये जो बीड है इसमें से भी नीडल को पास कर लिया है और अब ये कंप्लीट हो गया है। इस बीड को टर्न करके फिंगर में धागा फोल्ड करके ये जो लास्ट वाले दो beads हैं इन दोनों beads के सेंटर में से नीडल को पास करके यहाँ पे एक और नॉट बनाना है। ये अच्छे से टाइट हो जाए, स्टिच हो जाएगा। लास्ट वाले बीड में से भी नीडल को पास कर लेना है दोबारा से। और अब नेक्स्ट हमें ये जो डबल क्रोशेट हमने बनाए हुए हैं इसमें से नीडल को पास करके यहाँ पे एक दो अच्छे से नॉट्स बनाने हैं। इस तरीके से टाइट नॉट्स बनाने के बाद एक्सेस cotton thread को हम कट कर लेंगे। ये देख सकते हैं यहाँ पे इस cotton thread को पहले कट कर लेना है। फ्रेंड्स, अब ये बीड वर्किंग कंप्लीट हो गया है। इसी तरीके से हमें एक साड़ी के लिए मिनिमम 20 टू 25 बनाने हैं। मैंने यहाँ पे कुछ बनाए हुए हैं, ये देख सकते हैं। फ्रेंड्स, आप इन्हें यूज़ करके एज अ बटन की तरह भी अपने कुर्ती पे, ब्लाउज़ पे स्टिच कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे ये जो ऊपर से हुक लगा के इन्हें एज अ Earrings की तरह भी बना सकते हैं और भी बहुत से कुछ क्रिएटिविटी बना सकते हैं। पल्लू पे भी स्टिच कर सकते हैं, दुपट्टा पे भी स्टिच कर सकते हैं। और अब नेक्स्ट हमें इन्हें स्टिच कर लेंगे। पल्लू पे या फिर दुपट्टा पे स्टिच करने के लिए एवरी वन एंड हाफ इंच के डिस्टेंस पे हमें पहले मार्क कर लेना है। इस तरीके से वन एंड हाफ इंच के डिस्टेंस पे मार्क कर लेने के बाद ये जो हमने मार्क किया हुआ है यहाँ पे 75 strands of silk thread लेके कुचू बनाना है। कुचू वर्क करने के लिए मैं यहाँ पे वीडियो को थोड़ा सा स्किप कर रही हूँ। फ्रेंड्स, कुचू बना लिया है। नेक्स्ट हमें कुचू के बाद थोड़ा सा डिस्टेंस छोड़ते हुए यहाँ से इस नीडल को पास कर लेना है। मैंने two strands of cotton thread लिया है। बीड का ये जो होल है इस होल में से नीडल को पास कर लेंगे। वन साइड होल में से नीडल को पास कर लेना है। और अब नेक्स्ट हमें ये जो बीड है इस बीड में से नीडल को पास कर लेंगे और अनदर साइड ये स्क्वायर बीड का ये जो होल है इसमें से भी नीडल को पास कर लेना है। इस तरीके से ये बीड इस स्क्वायर बीड के सेंटर में आ जाएगा। और अब ये जो दो कुच्चू है इन दोनों कुच्चू के सेंटर में इस तरीके से नीटली हमें इस स्क्वायर बीड को स्टिच कर लेना है। फ्रेंड्स, मैंने इसी तरीके से square beads also round beads को यूज़ करते हुए और भी क्रोशेट के कुछ टेसल्स डिज़ाइन बनाए हुए हैं। उन सभी का मैंने एक प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, उसका लिंक मैंने वीडियो के एंड में दे दिया है, ऑल्सो डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है। आप डिस्क्रिप्शन में विजिट कीजिए, वो सभी videos आपको ईजिली मिल जाएंगे। फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को लेके आपके कोई भी डाउट्स हैं या फिर कोई भी सवाल है मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, मैं उसका ज़रूर रिप्लाई देने की कोशिश करूँगी। ऑल्सो मैंने अपना watsapp नंबर और facebook लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। हमें ये जो हमने कुच्चू बनाए हुए हैं एवरी कुच्चू के ये जो गैप है, गैप में इन बीड को स्टिच करना है। फ्रेंड्स, अब ये वर्क कंप्लीट हो गया है।
आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पे पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस करके ऑल पे क्लिक कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट videos में, तब तक के लिए thanks for watching, see you soon, bye bye.